हेलो दोस्तों, Subu n sonu channel में आप सभी का स्वागत है। हरतालिका तीज का व्रत में पारण कैसे किया जाता है और कब किया जाता है और पारण में क्या खाया जाता है, ये सारी जानकारी आपको इस एक ही वीडियो में मिलने वाली है। तो आप मेरे साथ अंत तक बने रहिए। और पारण में जो खाया जाता है वो मीठा चीज़ होता है या नमकीन चीज़, वो भी मैं बताऊंगी। तो चलिए वीडियो, वीडियो शुरू करते हैं। आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल बटन को दबा दीजिए ताकि नई जानकारी आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, हर व्रत, चाहे वो एकादशी व्रत हो, चाहे करवा चौथ व्रत हो, चाहे तीज का व्रत हो, सभी व्रत में पारण का विधि होता है। पारण का मतलब होता है आप जिस दिन व्रत करते हैं उसके दूसरे दिन नहाने के बाद जो भगवान की पूजा, जो देवी देवता की पूजा व्रत वाले दिन किए हैं, उनकी पूजा फिर से करें और कुछ प्रसाद उनको चढ़ाकर वही प्रसाद खुद भी ले लें और ब्राह्मण भोजन के बाद वो प्रसाद लें। वही विधि को पारण कहा जाता है। तो देखिए, हरतालिका तीज का व्रत बहुत कठिन होता है क्योंकि इस व्रत में निर्जला और निराहार रहने का विधि है और इस व्रत को छोड़ा भी नहीं जाता है। पर बहुत आप असुविधा में हैं, बीमार हैं तो ये व्रत किसी और से करा सकते हैं। तो तीज व्रत में रात्रि जागरण होता है, उस इस व्रत में सोया भी नहीं जाता है। 24 घंटे का व्रत के बाद निर्जला निराहार रहने के बाद आप आखिरी बार जब पार्वती माता की पूजा करेंगे, उनको सारी पूजा विधि, सारी जो सामग्री चढ़ाने के बाद हलवा और काकड़ी का प्रसाद लगाएं और ये हलवा और काकड़ी का प्रसाद खाकर आप पारण करेंगे। पर उससे पहले आप थोड़ा सा जल लेकर ही व्रत खोलें और उसके बाद हलवा काकड़ी खाकर व्रत खोलें और ये मीठा चीज़ से ही आप व्रत खोलने की परंपरा है, इसी को पारण कहा जाता है। कभी भी नमकीन चीज़ों से अपना तीज का व्रत नहीं खोलना चाहिए। तो ये थी कुछ जानकारी आप लोगों के लिए। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और कमेंट ज़रूर से कीजिए।